हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कोई व्लॉग नहीं दिखा रही हूँ। मैंने काफ़ी पहले एक व्लॉग में ही एक अनबॉक्सिंग दिखाई थी, तब उसी दौरान आप लोगों से बोल दिया था जब मैं उसका यूज़ कर लूँगी तभी मैं उसका रिव्यू आप लोगों के सामने लाऊँगी कि वो मुझे कैसी लगी है। तो आज मैं अप, अपने इस वीडियो में रिव्यू दे रही हूँ उस चीज़ का जिसे मैंने मंगाया था अप्रैल में, और गर्मियों में ही उसकी ज़रूरत पड़ती है और अब जैसे जैसे सर्दी आएंगी तो उसका इस्तेमाल कम हो जाता है। तो मैंने अप्रैल में एक mosquito racket ऑनलाइन मंगाया था और उसकी अनबॉक्सिंग भी आप लोगों के साथ शेयर की थी। तो आज मैं उसके बारे में ही बताने जा रही हूँ। अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अभी अगस्त तक इसको मैंने भरपूर यूज़ किया है, तीन चार महीने अच्छी तरीके से। और ये एक mosquito racket था, तो हमें मंगाते हुए काफ़ी डाउट्स थे इसके बारे में जब हमने इसे परचेज़ करना चाहा, क्योंकि इस तरह की चीज़ हमने कभी परचेज़ नहीं की थी। और अभी तक हम जो कॉइल होती है या फिर जो मॉस्किटो रिपेलेंट आते हैं उनका यूज़ करते थे। और जब हम खुले में बैठते थे ना बाहर में, तब हमें इस तरह की किसी चीज़ की ज़रूरत महसूस होती थी कि यहाँ पर ना तो हम रिपेलेंट लगा सकते हैं और ना ही कॉइल जला, जला सकते हैं, क्योंकि ये सब बंद कमरे में तो काम करेंगे पर खुले में नहीं करते हैं। तो इसलिए हमें एक mosquito racket की ज़रूरत महसूस हुई थी कि उस वक्त झुंड के झुंड मॉस्किटो आया करते थे गर्मी में, तो लगता था कि बस कोई ऐसी चीज़ हो जो आप यूं यूं घुमाओ और फटाफट ये कटाकट गिरना शुरू हो जाए। तब ये ढूंढते हुए हमें ये एक मिला था mosquito racket जिसे मैंने मंगाया था। तो आप लोगों के साथ इसके बारे में ही मैं बात करना चाहती हूँ। तो चलिए देखते हैं ये mosquito racket किस तरह का आया था। ये कुछ इस तरह का था, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि बच्चे रैकेट से खेला करते हैं। और इसके साथ ये एक यूएसबी कॉर्ड आया था, साथ में ये था एक प्लास्टिक का स्टैंड जिसे आप दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसे खड़े करके इसमें रखना चाहें, जैसे सिर्फ लगाकर एक कॉर्नर में रख दीजिए, जो मॉस्किटो उड़ रहे होते हैं टकराने पर स्पार्क होता है और वो गिर जाते हैं, डेड हो जाते हैं। और इसके साथ आया है इसका ये जो इंस्ट्रक्शन है, तो ये आया था। और ये जो हमारी क्लिप है ना, ये मेरे मोबाइल में उस दौरान की ही पड़ी हुई है जब मैंने इसे यूज़ नहीं किया था। तो सारे इंस्ट्रक्शन इसमें पड़े थे। और एक बार रिचार्ज होने पर बहुत जल्दी रिचार्ज हो जाता है, एक तो यूएसबी से ही किसी रिचार्ज करके आप इसे आठ दस घंटे यूज़ कर सकते हैं। सारे इंस्ट्रक्शन इस तरह के पैम्फलेट पर इस पर लिखे हुए आते हैं इसके बारे में। तो मुझे ये कुल मिलाकर बहुत ही यूज़फुल एक आइटम मिला है और बहुत अच्छा है। तो मैं तो कहूँगी आ, मतलब और बिल्कुल इसमें ये नहीं होता है कि आपको चिंगारी तो निकलेगी, आवाज़ भी आएगी बिल्कुल इसमें एक कड़कती हुई। और इसे बस थोड़ा सा बच्चों को टच में नहीं करना होता है जब ये, और दो तरह से ऑन होता है, एक तो इसमें लाइट ऑन होती है जब आप करते हो, स्विच तीन जगह से इसमें प्लेस होता है आगे पीछे। तो एक जगह क्या है कि लाइट ऑन हो जाती है, अगर आप इसको लाइट ऑन करके रखना चाहते हैं किसी कॉर्नर में किसी भी जगह, तो आप इस तरह से इस लाइट को ऑन करके रख सकते हो, इसमें ब्लू लाइट जलेगी। और अगर आप इस लाइट को ऑफ करके यूज़ करना चाहते हो तो दूसरे मोड में आप इसे ऑफ करके यूज़ कर सकते हो, और फिर तीसरे मोड में ये बिल्कुल स्विच ऑफ हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, अगर आपको बैटरी सेविंग मोड लगाना है फिर तो आप लाइट मत ऑन कीजिए, आप सिर्फ ऑन करके ही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिधर भी मॉस्किटो दिखे बस फटाफट से घुमा दीजिए, इसके टच में आते ही वो एक चटाक आवाज़ आएगी और ख़त्म हो जाएगा, और कोई गंध नहीं फैलती है, कोई बदबू नहीं, और कोई जैसे कह सकते हैं ना कि कहीं आसपास मरे हुए मच्छर मिलते होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं, वो बिल्कुल आ, कह लीजिए कि हवा में ही राख बनकर उड़ जाता है। इस तरह से इसको ऑन करके लगा सकते हैं। जैसे ये इस वक्त स्टैंड में खड़ी है तो हमने अभी इसको जैसे इस पर रखा हुआ है, तो ये इसके साथ एक नीचे पोर्टेबल बनाने के लिए इसको स्टैंड दिया जाता है, इसमें आप लगा के रख दीजिए। तो जो भी किसी भी तरह का कीट पतंगा, सिर्फ मॉस्किटो के लिए नहीं है ये, आप इसमें कोई भी कीट पतंगा अगर गलती से भी आ जाता है घर में और उसको टच हो जाता है ये, तो इसमें ये मतलब लगते ही समझ लीजिए कि उसका खात्मा सुनिश्चित ही समझिए कि हो गया है। तो मुझे ये बहुत अच्छी चीज़ लगी है गर्मियों के हिसाब से। और आप लोगों को पता ही है कि मच्छर क्या-क्या करके जाते हैं बच्चों में, बड़ों में, किस तरह की परेशानियां उत्पन्न होती हैं। तो अगर इस तरह का ये एक रैकेट मंगा कर रख लिया जाए तो हमारे काम की चीज़ होती है। और ये मुझे लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास मिला था, इसकी जो कॉस्ट आई थी तो साढ़े पाँच सौ रुपये थी। तो देखिए साढ़े पाँच सौ रुपये कीमत इतनी बड़ी नहीं होती है पूरी ज़िंदगी को देखते हुए। एक ज़िंदगी के लिए साढ़े पाँच सौ की कीमत बहुत ज़्यादा नहीं है। और ये रैकेट बहुत अच्छा चल रहा है मेरा। बस इसमें एक सेफ्टी रखनी है आपको सुरक्षा की दृष्टि से ना। देखिए आप इसमें जैसे डबल जाली है, अंदर स्टील की आपको जाली दिखेगी और ऊपर इसमें ये प्लास्टिक जाली है। तो बस जैसे होता है ना बच्चे घर में हैं या आप गीले हाथ से हो या कुछ भी है, तो आपको ये जो इसकी नेट है ना इसको टच नहीं करना है जब ये ऑन रहता है। ऑन रहने में ये बहुत ज़ोरों से झटका मारता है आपको, क्योंकि अब मैं वॉट तो भूल गई कि कितने वॉट का इसमें करंट प्रवाहित होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा करंट प्रवाहित होता है, बहुत ज़ोरदार, कि मतलब काफ़ी देर के लिए वो सुन्नपन भी ला सकता है आपकी उंगली में, हाथ में, और काफ़ी डेंजरस है। तो उस हिसाब से थोड़ा सा आपको इसको जानबूझ के मतलब टच नहीं करना है या बच्चों से दूर रखना है और खुद भी सुरक्षित रहते हुए ही इसका इस्तेमाल करना है। तो आप या तो स्टैंड में लगाकर दूर रख दीजिए या फिर आपको पता ही है बड़े लोग तो इतना समझदार होते ही हैं कि उस हिसाब से यूज़ करते हैं। तो बस उस तरह से कीजिए कि आपको करंट ना लगने पाए, झटका ना लगने पाए। वो करंट जिसको लगने के लिए है, मच्छर को, कीट पतंगों को, उनको ही लगे, इंसानों को ना लगे। तो आप बताइए आपको ये आज का रिव्यू कैसा लगा मेरा? हाँ आप बताइए कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट में लिखकर बताइए, लाइक दीजिए और इस तरह के रिव्यू अनबॉक्सिंग मैं लाती रहूँगी ब्लॉग के साथ साथ और रेसिपीज़ भी लाऊँगी। बस अभी समय नहीं लग रहा है तो इसलिए मैं ऐसा कुछ डाल नहीं पा रही हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, bye bye.